Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि डी टेन पैक किस तरह से हम लगाएं और किस तरह से हटाएं। कई बार क्या होता है, हमको लगाने का तरीका तो फिर भी ये किसी भी तरह लगा लेते हैं, लेकिन फिर भी एक प्रॉपर वे में जो तरीका होना चाहिए उसी तरीके से हमको फेस पैक लगाना चाहिए। डायरेक्शन के अकॉर्डिंग नीचे से ऊपर की साइड हम लगाएं। और ये देखिए घर बैठे आप किस तरह से लगाएंगे। अगर आपके पास डी टेन पैक है तो फिंगर के ज़रिए भी हम फेस पैक लगा सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि ब्रश हो। और अगर आपके पास ब्रश है तो ब्रश से लगाना भी बताएंगे। अभी आप देखिए कि घर बैठे आप D tan face pack finger से किस तरह से लगाएंगे। ये डायरेक्शन का आप ध्यान रखिए, नीचे से ऊपर की तरफ हम पैक लगाते हुए आ रहे हैं। और ये देखिए आप फेस पर लगाने के बाद में फॉरहेड वाले एरिए पे भी हम फेस पैक इस तरह से लगाएंगे। डायरेक्शन का ध्यान देखिए आप कि किस तरह से करना है, किस तरह से लगाना है। और लगाने के बाद में हम फेस पैक को फाइव टू सेवन मिनट तक रखेंगे। अगर मौसम थोड़ा बरसात का है या ठंड का है तो फिर टाइम हो सकता है टेन मिनट भी हो जाए, लेकिन अगर गर्मी का टाइम है तो five to ten, five to seven minute तक काफ़ी हद तक नाइन्टी परसेंट फेस पैक सूख जाता है। ये देखिए हमने फेस पैक लगाया और फिर हम फाइव मिनट तक इसको लगे रहने देंगे। अगर नहीं वॉश होता है नाइन्टी परसेंट, नहीं सूखता है थोड़ा पैक, तो फिर हम टेन मिनट तक वेट करेंगे। ये देखिए सेवन मिनट बाद हमने कॉटन पैड हटाए हैं और लगभग ये फेस पैक नाइन्टी परसेंट सूख गया है। और सूखने के बाद हटाने का तरीका आप देखिए, इस तरह से हम फेस पैक को गीला करेंगे। कई बार क्या होता है कि कुछ लोग लगा तो लेते हैं लेकिन हटाने का प्रॉपर तरीका जो होना चाहिए वो नहीं हो पाता है। और वो एक डायरेक्टली जो वॉश करके या नैपकिन से या फिर स्पंज से जब वॉश करते हैं घर बैठे तो फिर वो डायरेक्टली स्ट्रेच करते हैं, स्किन स्ट्रेच होती है। इसलिए सूखे पैक को कभी एकदम नहीं हटाना चाहिए, उसको गीला करके अगर हम हटाते हैं तो फेस पैक स्किन से अलग हो जाता है और बहुत ही इजी वे में वो फेस पैक उतर जाता है। तो देखिए वॉश करने का तरीका आप देखिए, हमने बताया गीला पैक किया और फिर हम ये नैपकिन से वॉश कर रहे हैं। आपके पास स्पंज है घर पे या कॉटन से भी आप हटा सकते हैं या डायरेक्टली वॉश भी कर सकते हैं। इस तरह से आपको फेस पैक हटाना है। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि किस तरह से डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हम ध्यान रखते हुए फेस पैक लगाएंगे। और इसके अलावा हटाने का पूरा जो प्रोसीजर हमने आपको बताया है उसी तरह से आप हटाएंगे तो हमारी स्किन लूज नहीं होगी। फेस पैक स्किन टाइटनिंग के लिए लगाया जाता है और ग्लो के लिए लगाया जाता है, टैनिंग रिमूवल है तो टैनिंग हटाने के लिए लगाया जाता है। अब देखिए, ये तो हमने बताया आपको कि फिंगर से घर बैठे किस तरह से हम फेस पैक लगाएंगे। और अब देखिए, अगर आपके पास ब्रश है तो ब्रश से लगाने का तरीका देखिए आप। ब्रश से पार्लर में हम लगाते हैं तो बहुत ही इजीली लग जाता है और जल्दी भी लगता है। आपने देखा फिंगर से इस तरह से लगा और ब्रश की सहायता से इस तरह से लगा। इसमें भी हमको ध्यान रखना है कि डायरेक्शन नीचे से ऊपर की साइड में होना चाहिए, ऊपर से नीचे की साइड हमको पैक नहीं लगाना है। फेस मास्क देखिए इस तरह से लगाया और लगाने के बाद में वही हम फाइव टू सेवन मिनट तक इसको रखे रहने देंगे और जब हल्का सा सूख जाएगा तो वही देखिए हटाने का तरीका देखिए आप। ये हमने सेकंड वाला बताया आपको। कॉटन पैड अगर आप इजीली लगा सकते हैं, रेस्ट कर रहे हैं तो कॉटन पैड लगाइए, अगर रेस्ट नहीं कर रहे हैं तो फेस मास्क लगाकर भी घर का काम आप कर सकते हैं। ये देखिए 90% फेस मास्क सूख गया है और ये अब सर्दी के टाइम में हमको हटाना है तो इस तरह से हमने गुनगुना पानी लिया है और उसमें ये डिस्पोजेबल नैपकिन डिप किया। आप घर पर हैं तो आप अपना हैंकी या कोई भी नैपकिन वगैरह ले सकते हैं, लेकिन कपड़ा सॉफ्ट होना चाहिए एकदम। ये गुनगुने पानी में हमने डिप किया है, फिर फेस पर आपने देखा वार्म एकदम जो फेस स्किन को दिया है हमने, उसके कारण जो भाप के कारण सारा मास्क बिल्कुल सॉफ्ट हो गया, स्किन से अलग हो गया और इस तरह से हमने वॉश किया। तो फ्रेंड, विश्वास है आपको ये दो तरह का हमने दो मौसम का जो फेस मास्क लगाना बताया है पसंद आया होगा। इसके साथ ही हम विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।